Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, सीएमसी वेल्यूर यानी क्रिश्चियन medical college वेल्यूर, आपने नाम जरूर सुना होगा। इंडिया में ये second टॉप कॉलेज है, यानी कि अगर हम बात करें रैंकिंग तो एम्स के बाद, एम्स दिल्ली के बाद में इसी की रैंकिंग आती है। private medical college होने के बाद भी इतनी अच्छी रैंक होने से इसकी कट ऑफ भी काफ़ी ज़्यादा जाती है। इसमें जो Seat Distribution है वो ऑल इंडिया के लिए इसमें 16 सीट्स हैं, यानी कि ऑल इंडिया कैंडिडेट के लिए 16 सीट्स हैं और वेल्यूर में ये तमिलनाडु स्टेट में वेल्यूर में सिचुएटेड है। अभी ये 16 seat का डिस्ट्रीब्यूशन इस प्रकार से है कि इसमें जो 12 सीट्स हैं वो ओपन टू ऑल हैं, यानी कि ऑल इंडिया का कोई भी कैंडिडेट, किसी भी कैटेगरी का कैंडिडेट इनमें admission ले सकता है। और इसमें एस सी एस टी के लिए 3 seat रिजर्व हैं, 2 एस सी कैंडिडेट और एक एस टी कैंडिडेट के लिए 3 seat रिजर्व हैं। इसके बाद एक seat सेंट्रल पूल कोटा के लिए रिजर्व है, जिसकी, अ, कंसर्न्ड मिनिस्ट्री द्वारा counseling करवाकर इस कॉलेज में admission दिया जाता है। तो इस प्रकार से ओपन के लिए 16 सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन है इसमें। इसके बाद में माइनॉरिटी नेटवर्क की 74 सीट्स हैं जो डाइस वाइज हैं, यानी कि जो, अ, क्रिश्चियन, अ, जो चर्च हैं उनके स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट हैं उनके लिए ये 74 सीट्स, 74 सीट्स रहती हैं। इसके बाद में सीएमसी वेल्यूर का जो स्टाफ कोटा है, यानी कि जो सीएमसी वेल्यूर में सर्विस कर रहे हैं उनके बच्चों के लिए 10 seat रिजर्व है यहाँ पर। तो इस प्रकार से ये Seat Distribution है सीएमसी वेल्यूर का। सीएमसी वेल्यूर में जो admission होता है वो नीट स्कोर पर ही होता है। नीट 2016 जब पहली बार इंट्रोड्यूस हुआ था तब इसका एक अलग से एग्जाम होता था। 80% इसका जो अलग से एग्जाम होता था सीएमसी वेल्यूर का, उसका वेटेज लिया गया था 16 में, 20% नीट स्कोर का वेटेज लिया गया था। इस प्रकार से 16 में पहली बार admission हुआ था। अ, इसके बाद में, इससे पहले की बात करें हम 16 से पहले की, तो सीएमसी वेल्यूर का अपना अलग से ही एंट्रेंस एग्जाम होता था, उससे admission लिया जाता था। लेकिन नीट 17 के बाद, यानी कि 17, 18, 19 और 20 में जो admission हुआ है 21 तक, वो सारा नीट स्कोर पर ही हुआ है, अलग से इसका कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं लिया गया। लेकिन जो 21 में admission के लिए जो Seat Distribution था वो अलग था।
सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया था कि जो Seat Distribution है उसको चेंज किया गया है और वो 21 के लिए ही चेंज किया गया था। ये अभी भी सुप्रीम कोर्ट में इसके रिगार्डिंग हियरिंग होनी है, अभी एटीन्थ जुलाई को इसकी हियरिंग है। अभी उसमें क्या होता है ये तो बाद की बात है, लेकिन जो 21 में Seat Distribution था वो इस प्रकार से था सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर से, यानी कि जो फिल की गई थी सीटें माइनॉरिटी नेटवर्क की 20 सीट्स थी जो डाइस वाइज थी। इसके बाद में तमिलनाडु के जो क्रिश्चियन कैंडिडेट हैं उनकी 69 सीट्स थी, सीएमसी स्टाफ कोटा की 10 सीट्स थी और सेंट्रल पूल कोटा की 1 seat थी। यानी कि इसमें कोई ओपन कोटा नहीं लिया गया था, कोई भी अदर स्टेट कैंडिडेट नहीं लिया गया था। इसमें जो 12 सीट्स हैं अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए, ओपन के लिए 16 सीट्स हैं, उनका कोई भी कैंडिडेट इसमें अलाउ नहीं किया गया था। यानी कि सॉरी, हालाँकि इन्होंने registration जरूर किया था, आउट स्टेट कैंडिडेट ने registration किया था, लेकिन इनको admission नहीं मिला था। वो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि सिर्फ ये admission का जो है Seat Distribution ये 21 के लिए ही है, अभी 22 के लिए कैसा होगा इस साल के लिए ये हम कह नहीं सकते। हो सकता है 21 की जगह जैसे ही हो, या फिर जो 21 से पहले admission होता आया जिसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट भी एलिजिबल थे, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन ये होगा सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद। अभी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन या तो 18 जुलाई 22 को आ सकता है या फिर इसके बाद में भी आ सकता है। तो ये कह नहीं सकते कि इसका जो अब की बार 22 में Seat Distribution होगा वो किस प्रकार से होगा, ये अभी सस्पेंस में ही है, लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अनुसार ही होगा। अभी काफी सारे कैंडिडेट्स इस कंफ्यूजन में हैं कि हमें फॉर्म अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी एप्लीकेशन fees बता देता हूं। तो जो इसकी एप्लीकेशन fees है वो 800 रुपीज है और इसमें course वाइज जो registration fees है वो 500 रुपीज है। यानी कि कोई भी कैंडिडेट जब mbbs के लिए admission सॉरी अप्लाई करता है तो उसको 1300 रुपीज पे करने होंगे। तो मैं आपको यहाँ पर सजेशन दूँगा कि हो सकता है सुप्रीम कोर्ट का बाद में क्या डिसीजन रहे, इस ओपन कैंडिडेट को अलाउ कर दे, तो आपको ये फॉर्म अप्लाई जरूर करना चाहिए अगर आप अदर स्टेट से हैं और सीएमसी वेल्लोर में admission लेना चाहते हैं तो, क्योंकि इसमें बाद में कोई ऑप्शन नहीं रहता है।
तो ये मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि ये आपको अप्लाई जरूर करना चाहिए इस फॉर्म को। अब इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो किस प्रकार से होता है, तो इसमें क्या है कि आपको सबसे पहले यहाँ पर सीएमसी वेल्यूर की वेबसाइट जो C admission dot C M C Vellore dot A C dot in है, इसकी वेबसाइट पर अभी आपको registration करना है। mbbs के साथ में अलग course भी हैं, उनमें आप admission लेना चाहते हैं तो उनमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको सीएमसी वेल्यूर के लिए अभी registration करना है। registration करने के बाद में आपने नीट एग्जाम देना है। एग्जाम देने के बाद में तमिलनाडु सिलेक्शन कमेटी द्वारा application form इनवाइट किए जाएँगे, उसमें आपको फिर से अप्लाई करना है सीएमसी वेल्यूर के लिए। वहां अप्लाई करना आपको जरूरी है। अप्लाई करने से पहले मैं आपको बता दूं कि वहां आपको एक एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट लेना होता है एमजीआर यूनिवर्सिटी से। वो एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट आप ऑनलाइन कलेक्ट कर सकते हैं, उसका मैं अलग से वीडियो बना दूंगा कि किस प्रकार से आप एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट कलेक्ट करना है आपको। तो वो फिर आपको तमिलनाडु स्टेट counseling के टाइम पर registration करना है सीएमसी वेल्यूर के लिए। वो registration करने के बाद में वहां पर आपको एआर नंबर मिलेंगे, वो एआर नंबर अपडेट करना है सीएमसी वेल्यूर की वेबसाइट पर। यानी कि सीएमसी वेल्यूर की वेबसाइट पर आपने ओपन करना है, वहां पर आपको लिंक मिलेगा नीट स्कोर का, एआर नंबर का, तो वहां पर क्लिक करना है, अपने लॉगिन करना है और नीट स्कोर डालना है और एआर नंबर जो आपने तमिलनाडु के अंदर तमिलनाडु के लिए अप्लाई किया है वहां पर एआर नंबर मिला है, वो एआर नंबर आपको वहां पर डालना है। तो ये प्रोसीजर है। उसके बाद में जो तमिलनाडु सिलेक्शन कमेटी है उसके द्वारा counseling करवाकर admission दिया जाएगा। तो सीएमसी वेल्यूर के लिए भी counseling तमिलनाडु सिलेक्शन कमेटी द्वारा ही करवाया जाता है, नहीं कि सीएमसी वेल्यूर द्वारा। लेकिन आपको सीएमसी वेल्यूर की वेबसाइट पर फॉर्म जरूर अप्लाई करना है और तमिलनाडु सिलेक्शन कमेटी के वेबसाइट पर भी अप्लाई करना है। तो ये हो गया इसका प्रोसीजर। फिलहाल आपको सीएमसी वेल्यूर की वेबसाइट पर ही अप्लाई करना है। अब हम इसमें बात करते हैं, आगे बात करेंगे डॉक्यूमेंट्स आपको क्या-क्या चाहिए। तो जब आपका अलॉटमेंट हो जाएगा तो ये डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होगी। अलॉटमेंट लेटर जो तमिलनाडु सिलेक्शन कमेटी द्वारा दिया गया है वो चाहिए। उसके बाद में टेन प्लस टू की मार्कशीट चाहिए, नीट स्कोर चाहिए, डेट ऑफ बर्थ के लिए टेंथ की मार्क्स चाहिए, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, माइग्रेशन सर्टिफिकेट, तो इस प्रकार के डॉक्यूमेंट्स की आपको आवश्यकता होगी। fees इस कॉलेज की बहुत ही कम है, यानी कि नए के बराबर है। private होने के बाद में भी government से भी कम fees है, यानी fifty two thousand eight hundred thirty rupees सिर्फ आपको पे करना है।
हॉस्टल के लिए इसमें टेन थाउजेंड मेल कैंडिडेट के लिए, eight thousand rupees female candidate के लिए करना है। और जो लिविंग का जो चार्ज रहेगा वो सिक्सटीन थाउजेंड मैन और वुमेन दोनों के लिए पर मंथ रहेगा। तो ये कंडीशन थी जो मैंने आपको पूरी बता दी है। अब इसके लिए अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई के लिए admission dot C M C Vellore dot A C dot in पर आपने विजिट करना है। विजिट करने के बाद में आपने यहाँ पर कैंडिडेट registration पर क्लिक करना है, registration करना है और फिर साइन इन टू अप्लाई और व्यू पर क्लिक करके आपको अप्लाई कर देना है। अप्लाई नॉर्मल सी होता है, जो बाकी फॉर्म में हम अप्लाई करते हैं वैसे ही अप्लाई होता है। फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट्स में ज़रूर लिखें। तो ये जो कंडीशन थी मैंने आपको सारी बता दी है सीएमसी वेल्यूर के बारे में। आ, आपको registration अवश्य करना चाहिए। अगर आपका स्कोर अच्छा आ रहा है, अच्छा स्कोर होता है, यानी कि इसमें जो admission होता है वो six thirty, six forty, six fifty के अबोव ही इसमें admission होता है, तो आपको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। इसके बारे में और कोई अपडेट मिलेगी तो हम आपको ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।